जय हिंद साथियों, कैसे हो आप सब? मैं उम्मीद करता हूं कि सभी लोग अच्छे होंगे, बिल्कुल स्वस्थ होंगे। बिहार पुलिस के एस्पिरेंट जो भी हैं, जो भी बिहार पुलिस की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। आज मुख्यतः हम लोग इस पर विचार करने वाले हैं कि आपको अपनी तैयारी कैसे करना चाहिए, क्या करना चाहिए। देखिए, बिहार में काफ़ी सारी वैकेंसी रनिंग में चल रही है, तो छोटी छोटी पॉइंट्स है जिस पे आपको ध्यान देने की जरूरत है। सबसे पहले दिल्ली पुलिस कांस्टेबल, जो भी लड़के दिल्ली पुलिस कांस्टेबल का फॉर्म भरे थे, मोस्टली लड़के बिहार के भरे होंगे। यदि आपका 60 नंबर मेल कैंडिडेट है, किसी भी कैटेगरी से है, यदि आपका 60 नंबर बन रहा है तो आपको फिजिकल में लग जाना चाहिए। बिहार पुलिस को स्किप करिए, फिजिकल में लग जाइए, क्योंकि उस बिहार पुलिस के एग्जाम के पहले ही आपका जो है इसका फिजिकल हो जाएगा। और जो भी फीमेल कैंडिडेट है, यदि इनका बावन तिरपन नंबर मिनिमम बन रहा है, इससे ज़्यादा बने और फायदा है, तो बावन तिरपन नंबर बन रहा है तो ये भी अपने फिजिकल की तैयारी में लग जाए। आप चले जाओ पटना, एकेडमी ज्वाइन कर लो, बिहार पुलिस को स्टैंड बाई में रखो, उसका सेट वगैरह मारते रहो और बाकी आप लोग फिजिकल करें। तो स्पेशली जो ये दिल्ली पुलिस कांस्टेबल की फॉर्म भरे थे उनके लिए है। बाकी देखिए, बिहार में अभी हाल फिलहाल में काफ़ी सारी वैकेंसी चल रही है, जैसे कि दरोगा एट हैंड है, इसका एग्जाम सत्रह तारीख को होने वाला है और बहुत ऐसे कैडेट होंगे जो बिहार पुलिस का भी फॉर्म भरे होंगे और दरोगा का भी फॉर्म भरे होंगे। तो मैंने तो पहले ही आपको अवेयर कर दिया था। मैं उम्मीद करता हूं कि वे लोग दरोगा की ही तैयारी कर रहे होंगे। ऐसे भी उनके पास इतना तो कॉमन माइंड है ये है कि हमको किस चीज़ का तैयारी करना चाहिए, तो वे दरोगा में लग गए होंगे। और दरोगा के साथ साथ उनका तो सिपाही का तैयारी हो ही रहा। जब आप दरोगा की तैयारी कर रहे हो तो सिपाही का तो तैयारी ऑटोमेटिक हो जाएगा। बहुत लड़के ऐसे होंगे जो बीएसएससी का, जो बीएसएससी इंटर स्तरीय है, इसका फॉर्म भरे होंगे, तो उसका भी जो है अभी दो चार दिन और है, ग्यारह तक, नौ या ग्यारह तक आप फॉर्म भरेंगे, ग्यारह तक पेमेंट का डेट है उसका, तो आप अगर भरे हैं तो वो भी आपके पास है। बहुत लोग टीचर का भी फॉर्म भरे होंगे, टीचर की वैकेंसी जो चल रही है, तो टीचर का भी तो एग्जामिनेशन बहुत जल्द ही होने वाला है, उसका भी जो है एडमिट कार्ड वगैरह डाउनलोड हो ही चुका होगा। और देखिए, बिहार में और भी सिविल कोर्ट की वैकेंसी है, तमाम सारी इस तरह की छोटी बड़ी वैकेंसीज आपको देखने को मिल रही है। तो जो बिल्कुल फ्रेश सिर्फ बिहार पुलिस कांस्टेबल के लिए एलिजिबल थे और सिर्फ बिहार पुलिस कांस्टेबल ही फॉर्म भरे हैं, तो उन लोगों के लिए एक दो बातें कि आप लोग इधर उधर ज़्यादा दिमाग न दौड़ाएं। देखिए, आपका टारगेट क्या है, मतलब नौकरी। अभी तो अल्टीमेटली मतलब ये कहा जाए कि हम शौक से पुलिस बनना चाहते हैं, तो बहुत कम ऐसे लड़के होंगे जिनको ये होगा कि हम मतलब पुलिस ही बने। आज की डेट में बस ये हो गया है कि एक सरकारी नौकरी मिल जाए। सरकारी नौकरी में जैसे कि आपका पुलिस डिपार्टमेंट में वैकेंसी आ जाए, चाहे रेलवे में आ जाए, चाहे कर्मचारी लेवल के आ जाए, कहीं, कहीं भी मेरा एक सिलेक्शन जरूर हो जाए। सबके लगभग मोस्टली लड़कों का यही विचार रहता है। रेयर केस में ही, रेयर केस मतलब कि दस बीस परसेंट ही ऐसे लड़के होंगे जो मतलब इंडिविजुअली चाहते होंगे कि हम पुलिस बन जाए। तो जो चाहते होंगे वो तो जाहिर सी बात है कि वो भाई सीरियसली लगे होंगे, उनको तो कुछ दिख ही नहीं रहा होगा, दिन रात अपना लगे होंगे, जब भी एग्जामिनेशन हो जाए हम पूरा प्रिपेयर्ड हैं, ठीक है।
तो ऐसे लड़कों को तो समझाने की जरूरत नहीं है जो मतलब दिलो जान से वो चाहते हैं कि हम पुलिस डिपार्टमेंट ज्वाइन करें, तो वो तो बिल्कुल लगे ही लगे होंगे, उनको तो इतना सेंस होगा ही और इतना उनका माइंड उनको अलाउ करिए रहा होगा कि नहीं तुमको पढ़ना है तभी नौकरी ले पाओगे। इक्कीस हज़ार कम नहीं होता है, बहुत बड़ी संख्या है और ऐसा अपॉर्चुनिटी बार बार नहीं मिलता है। लेकिन कुछ लड़के ऐसे होंगे जो डिस्ट्रैक्ट होंगे, जो चार पांच फॉर्म भरे होंगे और उनको समझ में नहीं आ रहा होगा कि हम किसका तैयारी करें। तो देखिए, बिहार पुलिस यदि आप बिहार के हो तो बिहार पुलिस में आपका ज़्यादा चांस है सिलेक्शन पाने का। यदि आप दिल्ली पुलिस में फॉर्म भरे हो तो दिल्ली पुलिस का भी कट ऑफ आपको हाई जाएगा। पेपर भी इसका नॉर्मल नहीं हुआ था, आपको भी पता है। बहुत सारे यूट्यूबर जो हैं आपको डाटा भी रिलीज़ किए हैं कम्युनिटी में पोस्ट करके कि हाँ कितना मार्क्स जैसे कि लड़कों का एवरेजली आया है तो साठ सत्तर, सत्तर तो बहुत कम ही का है, मोस्टली लड़कों का साठ नंबर देखने को मिल रहा है। तो सोच सकते हो क्वेश्चन ऑफ लेवल जाहिर सी बात है हाई था, तभी तो साठ क्वेश्चन लोग बना पाए हैं। रॉक मार्क्स जो है साठ नंबर है, मतलब साठ क्वेश्चन सही हो पाया है, बाकी नॉर्मलाइजेशन में जितना बढ़ जाए वो अलग एक मुद्दा है, ठीक है। तो इस हिसाब से पेपर ऑफ लेवल हाई था। तो आपको मैंने कट ऑफ भी बता दिया, यदि उससे कम आपका कट ऑफ आ रहा है तो आपको बिल्कुल बिहार पुलिस पे शिफ्ट हो जाना चाहिए और उसका विधिवत तरीका से तैयारी करना चाहिए, क्योंकि और भी ज़्यादा आपको मेहनत करने की जरूरत है। और अगर पेपर बिहार पुलिस का आउट नहीं होता है तो दिल्ली पुलिस से ज़्यादा टफ है बिहार पुलिस का पेपर, इस बात को सभी लोग जानते हैं और जो एग्जाम दिए होंगे उनको पता भी होगा। दिल्ली पुलिस में एक सिस्टमेटिक तरीका से क्वेश्चन पूछा था, भाई दस कंप्यूटर से हम पूछ लेंगे, बीस पच्चीस रीजनिंग पूछ लेंगे, दस बीस मैथ पूछ लेंगे, जीके जीएस पूछ लेंगे, इस तरह से स्क्रिप्टेड उसका सिलेबस है। लेकिन बिहार पुलिस पांच गो इंग्लिश का क्वेश्चन का जवाब देने के लिए आपको पूरी इंग्लिश का ग्रामर पढ़ना पड़ेगा, पाँच सात मैथ का क्वेश्चन दस बनाने के लिए पूरी मैथ पढ़नी पड़ेगी आपको। इस तरह की चीजें आपको इधर देखने को मिलती है। हिंदी का दस बारह क्वेश्चन का जवाब देने के लिए पूरी हिंदी पढ़नी पड़ेगी आपको। तो कहाँ कुछ छूट रहा है, लैंग्वेज से दो दो पेपर घुसा हुआ है, जीके जीएस घुसा हुआ है, मैथ घुसा हुआ है, रीजनिंग घुसा हुआ है, सब कुछ घुसा ही हुआ है। तो जाहिर सी बात है कि बिहार पुलिस का पेपर टफ है, क्योंकि इसके लिए पढ़ाई आपको ज्यादा करना है और क्वेश्चन की संख्या जो है कम रहने वाली है, तो बिल्कुल उससे टफ है। तो समझ लो कि जो पचास पचपन नंबर साठ नंबर के आसपास जो ला दे रहा है उसका फाइनल मेरिट बन जाता है यार। समझ लो कि ऐसे भी फाइनल मेरिट तो रिटर्न पे बनता नहीं है, फिजिकल पे ही बनता है। तो पचास पचपन नंबर वाले का भी सिलेक्शन हो जाएगा यदि पेपर बिहार का आउट नहीं होगा। तो कहीं ना कहीं बिहार पुलिस का पेपर टफ है। तो इसलिए जो है आपको अपना दिमाग को ज्यादा इधर उधर नहीं करना है, आप अपना पोटेंशियल देख लीजिए। और करंट में दो वैकेंसी, एक टीचर की बिहार में ये आपको हो जाएगी, एक दरोगा की वैकेंसी बारह सौ पचहत्तर, ये दो एग्जामिनेशन बिहार पुलिस कांस्टेबल के पहले हो जाएगी।
जो कि ऑलरेडी इसका एडमिट कार्ड डाउनलोड हो चुका है। बाकी इसके बाद जब भी आपको एग्जामिनेशन देखने को मिलेगी वो कांस्टेबल का ही देखने को मिलेगी, भले वो जनवरी के लास्ट में एग्जामिनेशन हो या फरवरी में हो, आपको बिहार पुलिस कांस्टेबल का ही देखने को मिलेगी। क्योंकि बिहार पुलिस कांस्टेबल जो है अभी आपको भी पता है कि अभी इन्वेस्टिगेशन एसआईटी के अंडर में है, चल रहा है, तो ये कभी भी वहाँ से ये लोग रिलीज कर सकते हैं। बहुत सारे गिरोह को पकड़े भी हैं, बहुत सारे कॉन्फिडेंशियल भी रखे हैं, कुछ को रिवील भी किया गया है कि हाँ हम इसको इसको पकड़े हैं। बहुत सारे ऐसे बड़े बड़े दिग्गज लोग भी इसमें शामिल हैं। जाहिर सी बात है आपको तभी तो उसका नाम जो है रिवील नहीं किया जा रहा। ऐसे भी तो नॉर्मल लोगों की बात है नहीं, पेपर आउट कराना, ये कराना, वो कराना, कहीं ना कहीं इसमें कोई बड़ा हस्ती तो जरूर इंक्लूड है, तभी तो जो है ऐसे मतलब बड़े बड़े कारनामे हो जा रहे हैं और छोटे स्तर के लोग ही पकड़ाते हैं, जाहिर सी बात है। तो कहीं ना कहीं कुछ तो है जिसके वजह से अभी तक जो है ये मामला अभी स्किप में ही चल रहा, हाइड में ही चल रहा। तो बहुत जल्द जो है इस पे आपको क्लियरेंस भी देखने को मिलेगी। तो कहीं ना कहीं मुख्यतः इस वीडियो बनाने का मकसद यही था कि भले आप 10-20 फॉर्म भरे हैं, आप देख लीजिए यदि आप बिहार के हो तो आपको बिहार पुलिस कांस्टेबल पे फोकस करना चाहिए। दरोगा का फॉर्म भरे हो, दरोगा का एग्जाम दे लो, ठीक है, और उसके बाद से बिहार पुलिस में आप लग जाओ। क्योंकि देखिए आप अपना लेवल भी तो देखिए, आपका लेवल क्या है तैयारी करने का। आप जैसे कि मान लेते हैं टीचर का फॉर्म भर दिए तो बीपीएससी के द्वारा कंडक्ट हो रहा, तो टीचर में मान लेते हैं आपका नहीं हुआ, दरोगा का फॉर्म भर दिया दरोगा में नहीं हुआ, दिल्ली पुलिस का फॉर्म भर दिया दिल्ली में नहीं हुआ, तो आप किस पे डिपेंडेंट रहिएगा? बिहार पुलिस पे ही ना, क्योंकि बिहार पुलिस अल्टीमेटली आप जो है एक दो बार एग्जाम दे चुके हैं बहुत सारे लड़के, क्योंकि बिहार में बैक टू बैक वैकेंसी आ रही है और बहुत सारे लड़के जो है बिहार पुलिस का एग्जाम तो दे ही रहे होंगे। अरे एक साल में दो दो तीन तीन बार एग्जाम आपको देने का मौका मिल रहा। अब बिहार पुलिस नहीं है, आपको फायर है, मध्य निषेध में तो दो दो तीन तीन वैकेंसी आ जा रही है, तो जाहिर सी बात है आप बिहार पुलिस तो दिए ही हो, तो आपको एक्सपीरियंस है, तो इसलिए जो है आपको इधर उधर थोड़ा सा कम दिमाग लगाना चाहिए। ये दो एग्जाम का यदि फॉर्म भरे हैं तो उस पर फोकस करिए। इसके अलावा यदि आप कोई भी फॉर्म भरे हैं तो मुख्यतः आपका टारगेट बिहार पुलिस रहना चाहिए। और देखिए जब तक आप अपना टारगेट सेट नहीं करिएगा, जब तक आप अच्छे से तैयारी नहीं करिएगा, तब तक आपका रिजल्ट बनने वाला नहीं है।